मेरे खिलाफ साजिश की जा रही है, रातों को लाइव आया जा रहा है। Pakistan से डेली कम से कम पंद्रह लोगों को कॉल की जाती है यहाँ पे। मेरे घर का एड्रेस दिया जा रहा है, फ्लोर बताया जा रहा है, कहाँ रहते हैं, और लोगों को ये बताया जा रहा है कि तुम वहाँ जाके ये करो। मतलब रोज़ बहुत ज़्यादा हरासमेंट की जा रही है। अब तो हमारा घर से बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो गया। हमें डर लगता है कि घर के बाहर पता नहीं कौन खड़ा और क्या लेके खड़ा। मतलब मेरी फैमिली पे पूरा पूरा खतरा है इस टाइम।
Pakistan से धमकी। armaan malik मेरे साथ मौजूद हैं, उनकी वकील सपना सेठ मेरे साथ मौजूद हैं और armaan malik इस वक्त बहुत टेंशन में है। टेंशन लेना बनता भी है, कहीं ना कहीं परिवार रहता है और जिस तरह की हरकतें की जा रही हैं वो किसी भी फैमिली मैन को टेंशन में डाल सकती हैं और इन हरकतों की वजह जो है वो Pakistan है। या Pakistan वैसे भी हमारी नाक में दम करता रहता है। अभी अगस्त में फिल्म भी आने वाली है गदर टू, जिसमें तारा सिंह फिर से Pakistan जाएंगे और उनका हैंडपंप उखाड़ेंगे, लेकिन उससे पहले मुझे लगता है एक हैंडपंप आपको भी उखाड़ना पड़ेगा Pakistan का।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही जल्दी हम उखाड़ेंगे। क्या किया जा रहा है ना कि मेरे खिलाफ साजिश की जा रही है, रातों को लाइव आया जा रहा है और शरेआम लाइव आके मेरे घर का एड्रेस दिया जा रहा है, फ्लोर बताया जा रहा है, कहाँ रहते हैं, और लोगों को ये बताया जा रहा है कि तुम वहाँ जाके ये करो, तुम्हारे साथ ये होगा। पैसों का लालच दिया जा रहा है। मतलब इनडायरेक्टली मतलब मेरी फैमिली पे पूरा पूरा खतरा है इस टाइम।
मतलब एड्रेस तक बता रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं प्राइवेसी का ब्रीच है, क्योंकि छोटे बच्चे हैं, अरमान फैमिली के साथ अपनी रहते हैं और छोटे बच्चे हैं, वाइफ है, तो कहीं ना कहीं कोई भी शख्स जो अपने परिवार के साथ रहता होगा, अगर उसका एड्रेस सार्वजनिक कर दिया जाएगा, और खासतौर पे armaan malik जो बहुत पॉपुलर यूट्यूबर हैं, बहुत सारी इनकी फॉलोइंग भी है और जाहिर है फॉलोइंग के साथ साथ ट्रोलर्स भी आते हैं, हेटर्स भी आते हैं, तो अरमान मुझे लगता है परिवार की चिंता कहीं ना कहीं ज्यादा आपको परेशान कर रही है।
देखो, ज़िंदगी में ना हम परिवार के लिए कमा रहे हैं, इस टाइम भी परिवार के लिए कर रहे हैं। अगर उनको कुछ दिक्कत आ गई तो फिर हमारा जीना व्यर्थ है। और वो लोग कर रहे हैं जो सदियों से हमारा करता आ रहे हैं उल्टा सीधा। उनका टारगेट क्या है इस टाइम? उनका टारगेट ये है कि ये आम आदमी था, आज यहाँ तक कैसे पहुँच गया। जो मेरे पुराने कलीग थे उनको लालच दिया जा रहा है, इसके बारे में बताओ, इसके बारे में बताओ। और वो लोग क्या कर रहे हैं, वो लोग जैसे कि पानी की बोतल को शराब की बोतल बना के बता रहे हैं और वो रिकॉर्ड करके यूट्यूब पे डाला जा रहा है मेरे खिलाफ, मतलब ये आदमी ऐसा है, ये आदमी ऐसा है, ये आदमी ऐसा है। पास्ट में देखो लड़ाई झगड़े कलेश हर किसी का होता है, उसको चार गुना करके बताया जा रहा है और उसके बाद लोगों को बोला जा रहा है कि भाई इसके घर के बाहर जाओ, इसकी गाड़ी कहीं दिखे उसको तोड़ फोड़ करो, अगर अरमान कहीं दिखता है उसके ऊपर तेजाब फेंक दो, ये कर दो, वो कर दो। बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो इन रिकॉर्ड यूट्यूब पे पड़ी हैं।
सपना जी कहते हैं कामयाबी अपनी कीमत वसूलती है, तो आपको लगता है अरमान के साथ कहीं ना कहीं वही चीज़ हो रही है कि कामयाबी कीमत वसूल रही है और Pakistan का जो एंगल है कि Pakistan से धमकी आ रही है, ये किस तरह से आपको पता चला?
सी आई थिंक जो लोग टारगेट कर रहे हैं उन uh, Pakistan का जो इसमें लिंक है वही एक ऐसा लिंक है जिसके थ्रू हमारे इंडियन जो लोग इसके अंदर हैं, जो भी कन्वर्सेशन चल रही है यूट्यूब पे, उसमें पाकिस्तानी ही प्रॉपर इनको टारगेट कर रही है। और वो रात को टाइमिंग भी उसने ऐसा चूज़ किया हुआ है कि जिसमें हमारे इंडियंस मोस्टली जितने भी हम अच्छी फैमिलीज़ के लोग हैं, हम टाइमली सो जाते हैं बिकॉज नेक्स्ट डे हम सबके टास्क हैं, काम है। तो वो रात को उस टाइम पे उन कुछ चंद लेडीज़ को इकट्ठा करके कहीं ना कहीं फोकस कर रही हैं कि इसको किस तरह से टारगेट किया जाए, प्लस ओपन है इसकी प्रोफाइल, इसको सब देख सकते हैं। एवरी डे की रूटीन आई थिंक हमें पता है कि armaan malik सोता कब है, जाता कब है, जिम कब जाता है, कुछ ज़्यादा ही पता है।
कुछ ज़्यादा ही पता है।
और आई थिंक वो भी है कि बेचारा इसलिए टारगेट हो जाता है। फैमिली इतना सपोर्ट कर रही है इसको, तो इनके बच्चों को टारगेट करना, इनकी वाइफ को टारगेट करना, कहीं ना कहीं उस इनके एड्रेस को दस बार बताया गया है कि इस सोसाइटी में रहते हैं, दस औरतें इकट्ठे करो, झाड़ू लेकर पहुंचो वहाँ पे। ये सब क्या चल रहा है आज के वर्ल्ड में और लॉ के वर्ल्ड में? मैं इसकी लॉयर हूँ और मैं लॉ ऑफिस रन कर रही हूँ सेम सिटी में, और हम सब फीमेल लॉयर्स हैं, हम सब इसको सपोर्ट कर रहे हैं। इवन हमें भी टारगेट किया जा रहा है, बट I know कि he is right on papers. मुझे यहाँ पे किसी को जस्टिफिकेशन नहीं देना कि ये जो मैटर जो भी ये डिस्कस कर रहे हैं that is very confidential and we are hundred percent sure we know he is right और हम भी राइट के लिए ही फाइट कर रहे हैं।
एक मैं ये भी बता दूं कि हमने अरमान का एक इंटरव्यू किया था, उसके नीचे बड़े सारे कमेंट्स आए थे कि आपने ये नहीं पूछा, आपने वो नहीं पूछा, क्या एबीपी ने पैसे ले लिए। तो मैं आपको बताऊं कि कुछ एक मामले जो कोर्ट में होते हैं उसको आप टेलीविजन चैनल पर या किसी यूट्यूब चैनल पर डिस्कस नहीं कर सकते, इसीलिए लॉयर भी उनके हमारे साथ मौजूद हैं। तो मुझे लगता है इंडिया में अगर किसी ने कोई गुनाह किया भी है तो वकील रखने का हक तो उसे भी है, और मेरे ख्याल से इसमें
बिल्कुल। और आई थिंक मैं तो एज ए सिस्टर खड़ी हूँ इसके लिए, वकील तो बात की बात है।
अरमान, जो एक आपका कहना है कि Pakistan से ये किया जा रहा है, तो क्या कुछ लैंग्वेज इस तरह की है जिससे आपको ये चीज लगा लगी?
लैंग्वेज बिल्कुल लैंग्वेज क्या है ना कि वहाँ का चैनल है और हर बात में जन्नत नसीब होगी, आप जाओ, उसके गेट के बाहर जाओ,
जिहाद जिहाद चल रहा
अच्छा,
पूरा जिहाद चला रखा है।
है, जिहाद।
उसके बाद क्या ना जो यहाँ के लोग हैं बहुत इनोसेंट लोग हैं यहाँ के, तो उनको क्या ना पिक्चर एडिट करके चीज़ें दिखाई गई है कि मैं अपने चैनल से जाता हूँ किसी को गालियाँ देने के लिए। पायल है, पायल का पेट कभी अंदर कर देते हैं, कभी बाहर कर देते हैं, ये इनके नकली बच्चे, मॉर्फिंग की जा रही है।
मॉर्फिंग की जा रही है बेसिकली।
और लोगों को रात को ये सिखाया जाता है कि ये फेक हैं, ये वो हैं, ये लोगों को भड़का रहे हैं दो दो शादियाँ करने के लिए। मतलब पूरा जिहाद चला रखा है कि भाई इसकी फैमिली के साथ कुछ ना कुछ होना चाहिए। फिर टारगेट के साथ क्या किया जा रहा है, रोज रात को लाइव आते हैं, प्रॉपर मेरे घर का एड्रेस बताया जाता है। उसके बाद बोलते हैं कि यार इसके साथ ना कुछ ना ऐसा करो कि दुनिया कांपे और जो ये करेगा उसको जन्नत नसीब होगी, ऐसी बातें की जा रही है।
तो ये मुझे लगता है कहीं ना कहीं बहुत गलत है।
इसका जो सक्सेस है वो इसके हार्ड वर्क के ऊपर है।
और सबसे बड़ी बात क्या है ना, Pakistan के नंबर हैं, कुछ शेयर भी कर दूंगा मैं, इनको दे चुका हूँ मैं, वहाँ के नंबरों से कॉल आ रही है, मेरे पास आई है, मेरे घर वालों के पास आई है, मेरे जो पहले के जितने भी लोग मेरे पास काम करते थे उनको कॉल की गई है, उनको मतलब पैसे का लालच दिया गया है। और कुछ मतलब लड़कियां भी हैं उनको भी कॉल की गई है कि तुम कुछ बताओ, तुम कुछ बताओ, देखो तुमने उनको भगा दिया है। ये देखो अगर कोई हमारे पास जॉब कर रहा है तो ठीक है, अगर वो हमारा काम अच्छे से करता है हम रखेंगे, नहीं करेगा तो हम कहेंगे भैया नमस्ते आप जाओ। जब जाने के बाद लोग हमारी बुराई कर रहे हैं और उससे ऐसी ऐसी बातें बुलवाई जाती हैं कि भैया रिकॉर्डिंग तो देखो आप किसी की भी लगा सकते हो, किसी को क्या पता कौन क्या है, और वो उसमें ऐसी ऐसी बातें बोली जा रही है, मेरे खिलाफ बोली जा रही है, पायल चीकू मेरे बच्चों के खिलाफ बोली जा रही है, मतलब रोज़ बहुत ज़्यादा हरासमेंट की जा रही है। अब तो हमारा घर से बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो गया, हमें डर लगता है कि घर के बाहर पता नहीं कौन खड़ा हो और क्या लेके खड़ा हो।
मुझे लगता है ट्रोलिंग और हरासमेंट से ज़्यादा आप परेशान इस बात से हैं कि घर का एड्रेस जो शेयर कर दिया गया है और कहा गया है कि कुछ ना कुछ ऐसा करो कि मतलब कहीं ना कहीं एक डर पैदा करने की कोशिश।
कहीं ना कहीं ये अफेक्ट हो और उन लोगों का नाम ले ताकि उनको पब्लिसिटी मिले और वो फेमस हो। Because अभी उनकी कोई
कि मुझे जहाँ तक लगता है कि हमारे देश में प्यार ही बांटा जाता है और कहीं ना कहीं अगर कोई गलत भी है तो हेट कमेंट भले ही कोई कर दे, लेकिन इस तरह की बातें आमतौर पे नहीं की जाती। तो अगर कहीं से हो रही हैं तो आप एक्शन क्या लेने की सोच रहे हैं?
एक्शन हमने ऑलरेडी ले लिया है वैसे, और आई थिंक उस चीज़ के लिए भी हम काफ़ी ट्रोल हुए थे कि हमने वीडियो डाल दिया इसके साथ। और यस, सपना सेठ लॉ ऑफिस पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है अरमान की सिक्योरिटी की, प्रोटेक्शन की, और मैंने उसके लिए हाई कोर्ट को भी अप्रोच किया है बिकॉज़ ये इसकी और इसकी फैमिली सबकी सिक्योरिटी की बात है। प्लस इस तरह से जो डिफेम किया जा रहा है, तो मैं उन सब ब्लॉगर्स को जो भी यूट्यूब पे आई थिंक बहुत से हैं, मैं उनके नाम नहीं लेना चाहूँगी क्योंकि इस तरह से आप डिफेम नहीं कर सकते, आप इस तरह से बच्चों को टारगेट नहीं कर सकते। यहाँ पे जितना हम इंडिया को अरमान आई थिंक रिप्रेजेंट कर रहा है, चाहे इसमें लोग कुछ भी कहें, पर मैं ये बोल रही हूँ कि इसने कहाँ से अपनी जर्नी स्टार्ट की है और आज ये किस स्टेज पे है, उस चीज़ को आई थिंक लोग डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं और सबको इसका नाम लेके ही फेमस होना है।
पंद्रह लोगों को कॉल की जाती है यहाँ पे और एक एक चीज़ पता होती है, मैं किस टाइम बाहर निकलता हूँ, किस टाइम मैं खाना खाता हूँ, कौन लोग मेरे पीछे हैं, क्या मैंने पहना है, सब कुछ पता होता है। मतलब आज या
वो तो आई थिंक मुझे अरमान को भी बोलना पड़ेगा कि ये बहुत ज़्यादा आई थिंक लोग डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं इसको, सोशल मीडिया पे हंसते देखते खेलते देखते हैं, तो वो इसलिए हो रहा है। वो थोड़ा आई थिंक कंट्रोल में करना पड़ेगा। आप देख लिया लोग किस तरह से टारगेट कर रहे हैं, अब हमें सच्चाई की तरफ चलना है।
नहीं, मुझे मैं एक बारी सपना जी की बात काटना चाहूँगा कि मुझे सिर्फ दिक्कत एक चीज़ से है कि मेरे बच्चों को लेके बहुत सारी चीज़ें ख़राब होने वाली हैं, क्योंकि ना उनका टारगेट ये है कि इसके घर में कोई ना कोई हादसा हो जाए और हम वहाँ पे दिखा सकें कि हमने कर दिखाया, और वही हो रहा है।
बिल्कुल
तो इस तरह की हरकतें तो मुझे लगता है बिल्कुल भी किसी भी तरीके से जस्टिफाई नहीं की जा सकती और बहुत सी चीजें कोर्ट में पेंडिंग है, इसलिए हम उनके बारे में बात नहीं कर सकते क्योंकि बहुत सारी चीजें बहुत कॉन्फिडेंशियल होती हैं, तो let कोर्ट डिसाइड।
नॉट एक्सेप्टेबल. बिल्कुल, वो हम करना भी नहीं चाहते। हाँ, वो करना भी नहीं चाहते, वो एज ए लॉयर मैं भी यहाँ पे नहीं कर सकती।
मुझे लगता है अगर Pakistan टारगेट कर भी रहा है तो हिंदुस्तान आपके साथ है, बहुत प्यार मिलता है आपको, आपके चैनल पे ये चीज़ प्रूव होती है।
और हिंदुस्तान वाले तो अपने, हम कहाँ पाकिस्तानी लड़की की बातों में आके हम अपने इंडियन लड़के को टारगेट कर रहे हैं, इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि पाकिस्तानी के से अगर हम इंडियन लड़कियां ही टारगेट हो जाएंगी, और आई थिंक वो बहुतों को कर रही हैं कि तुम इंडियन लड़कियां आंखें खोलो, कहीं ना कहीं इंडियन लड़कियों को भी इतना ज़्यादा टारगेट किया जा रहा है कि इसकी हेल्प क्यों कर रहे हैं। ऑफकोर्स हम करेंगे, ये हमारे देश का बेटा है,
मुझे बस मैं कहना यही चाहूँगा कि रोज़ रात को मतलब लोगों को आगाह किया जा रहा है कि तुम जाओ कुछ करो, उसके घर के सामने पांच लोग बैठ जाओ, इंडिया गेट पे जाओ तुम सौ लोग बैठ जाओ, फिर देख हाँ तो तुम्हारा क्या है ना।
उसका सॉल्यूशन है, है उसका सॉल्यूशन।
और कुछ लोग हैं, मैंने इनको आज एक लिस्ट बना के दी है जो मेरे बिल्कुल पर्सनल डॉक्यूमेंट्स हैं, मेरे आधार कार्ड, मेरे पैन कार्ड, वो सारी फ़ोटो कॉपियाँ ऐसे यूट्यूब पे दिखाई जा रही हैं कि ये यहाँ रहता है, ये यहाँ रहता है, पहले ये था वो था एक्स वाई जेड। तो कहीं ना कहीं देखो मुझे खतरा है चीज़ों का, कल को कुछ भी हो सकता है मेरे साथ, और इसकी वजह एक पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल है।
देखिए, मैं दर्शकों से भी ये कहना चाहूँगा कि इस तरह की कोई भी जानकारी आपके पास आती है तो बिना सोचे समझे उसे फॉरवर्ड मत कीजिए, उसे शेयर मत कीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं किसी के प्राइवेट डॉक्यूमेंट शेयर करना भी क्राइम है।
आई थिंक उसको शेयर करना भी क्राइम होगा।
जी,
आई थिंक इस चीज़ को कोई भी अगर हाईलाइट करना चाह रहा है, सपोज अभी जो ये कर रही है ये पाकिस्तानी है, कहीं ना कहीं मेरी टेरिटरी से बाहर है, बट आई विल ट्राई कि वहाँ तक भी हम पहुँचे।
आप अगर कुछ भी फॉरवर्ड करते हैं तो सोच समझ के कीजिएगा, क्योंकि कानून की नज़र आप पर भी बनी हुई है। Thank you so much.
Thank you.
Thank you.